नमस्कार, मदू की रस्वय में आप सबका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड पकोड़ा क्योंकि होली का अपसर है तो इसलिए हम लोग ब्रेड पकोड़ा बनाएंगे ब्रेड पकोड़े के लिए चाहिए पनीर सवा इंच वाइंच का टुकड़ा ले लेना है और जो चोड़ाई है उसकी आदे इंच से कम लेनी है इतने पहले से काटके रखे होए है इसमें स्तमान होने वाले समागरी है दो बड़े चमच चावल का हाटा और 100 ग्राम बेसर ले अजुएल लेनी है और चाहट मसाला हमने पनीर के टुकड़ों में भरने के लिए लेना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे और चुटकी बड़ और तलने के लिए रिफाइल लेना है सबसे पहले हम बड़तन में लेशन डाल लेंगे उसमें हमने चावल काटा डाल दाल देन और क्रिस्पी बढ़ी आता है चुटकी वर मीटा सोड़ा डावी में तो ऐसे लिलाते हैं इसमें नमग, वाप अनुसार, रामुच पाउडर, अजवेन, रावी, दिले दिले पानी को हुने डालते हुए हुने घूल क्यार करना है घूल ना मुटा होना चाहिए ना पतला होना चाहिए पानी अच्छे से फेट लगी है ताकि फुले तो पकोड़े को फुले पुले अच्छे से बढ़े पानी एक तर नहीं डालना है विज़े पानी डालते हुए बोल को क्यार करना है आप चाहिए श्कून से भी बोल को फेट सकते हैं करना बड़ा करना है यह था करते हैं यह था नहीं बड़े पानी नहीं है आप में बोल प्लेक्ट अलेसे ही प्लेक्टा आप अब इसको यह हमारा खोल ऐसा इस देना गाड़ा होना चाहिए नई से पतला होना चाहिए और यह फूल ने भी लग बड़ा है अब इसको हम तक तक रख देंगे लगता कि देर गरम होता है और हम परी में मसाला होते हैं हाँ, अब हम्हें बोलतों बनके त्यार है अब हम इस पर पनीर में हमने यह चात मसाला डालना है तो चात मसाल यह एसे कट करना है उइसनी को थे लगाएंगे उचमे और फूरा कट में jurisdictions जणा की इतना छोल देगा आर Excellent कट्रूरा आग बशल कर हमने कि चात मिसाला है कि चात मिसाल कमरा अब लिए को findet एन बूद के टान रहतな है मैं दूसरे को थे लालना है भी इतने शब्स बेदा है कुछ और दूसरी को भी ऐसे ही मसाला भरे गी ऐसे ही हमने बाप भी इसमें भी मसाले घरके रखता है हमने सारे परीय के फुक्रों में मसाला भर लिया है आप हम पकुलों को तलने के लिए तेज़ द्रम करेंगे तो उसके गया समस रभी है तक हम और इसको बेसल को फेट लेगे और बोल को आपको फेट लेगे इससे अपुल अच्चे पकुल फुलिक से आते है जीत जादे बेसल फिरटेगा इतना यह अच्छे पकुलिक प्लक्रिक फुलिक फुलिक लेगे तो तेह हमारा गर्म हो चुका है बेसल भी हमारा फुल अब़ेट चुका है अब इसके लिए हमने क्या किया है, हमने पाव 200 ग्राम पनी ले लिया है, तो उसमें 100 ग्राम बेशन और दो बड़े समझ चावक्ता आठा ले लिया है, और बेशन नहीं हमारा त्यार है, हम पकोले बनाएं लिया है हमने के लिए बुड़ा दाना है, और ऐसे हमने जानते हुए अँ़ हमने कि लिए मोल तो आघसे में कि खा हमें कि आदे ही 산 ниडों। हमने के लिए जाएं आढा हैnyt हम हमनге कि लिएह सम्दावर है हम हम हमने कि लिएग एप को बढने किा लिए हम ख़गया है तो भी मेंवानों के लिए बरावारा है, मेंवानों के आने से पहले आदे पर्पे रखेरा है, उो शुष्किवान आपके सुछ निफ आपके आपके आप, जा आपके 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 जाचे जνεए. झाल और ये ते भी आप झेदा हो और के ग भी पार लिदे गार के देदट वे खाफ़ने हैं और नो पसे पर आदे वे रखले के अपारन में कर दो कर दो भर extra जाँ कर दो कर दो दोर्टीम कर दो अजना है पकोड़े हमारे बन के त्यार हैं और बाके ही बहुत टिस्टी पकोड़े बने हैं इसको होली के अफसर पर जरूर बनाएं खुद भी खाएं दूसरों को भी खिलाएं और जाके मेरा वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं करना भूली